स्टूडेंट्स, आज इस लेक्चर में हम लोग इनफिक्स एक्सप्रेशन से पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन फाइंड आउट करेंगे। इससे रिलेटेड एक न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे स्टूडेंट। इसमें प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने infix to postfix conversion की एल्गोरिदम प्रोसेस के बारे में पढ़ा था। ओके स्टूडेंट्स, उसी एल्गोरिदम के बेस पे हम इनफिक्स एक्सप्रेशन से postfix expression find out करेंगे। Okay, this is the infix expression. Okay, the question is find postfix expression of the infix expression. Okay, this is the given infix expression. Okay student, algorithm के जो स्टेप वन था, हम फ़र्स्ट स्टेप पढ़ा था एल्गोरिदम में हम लोगों ने, push left parenthesis on to stack and add right parenthesis to the end of queue. Okay, this is given expression, उसे हमने स्टोर कर, आ, करा लिया वेरिएबल क्यू में। ओके, तो स्टूडेंट्स हमने क्या किया यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में, जो एक्सप्रेशन क्यू था उसके एंड में राइट पैरेंथेसिस ऐड किया है। Okay, and step number two में हम लोग क्या करेंगे, according to algorithm the step number two is scan Q, okay, from left to right. Okay, mean जो इनफिक्स एक्सप्रेशन क्यू है इसको हम स्कैन करेंगे from left to right. Means इसके अंदर जितने भी ऑपरेंड्स हैं, ऑपरेटर्स हैं या जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सबको हम एक लेबल नंबर प्रोवाइड करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, ये था एक्सप्रेशन क्यू। ओके, जितने भी इसमें एलिमेंट्स हैं उन सबको हमने एक लेबल नंबर प्रोवाइड किया हुआ, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve. Okay, means total twelve elements हैं जो हमें एक्सप्रेशन गिवन है इनफिक्स एक्सप्रेशन। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप में हम लोग एक टेबल रेडी करेंगे। ओके, टेबल की फील्ड्स होंगी। फर्स्ट कॉलम में लेबल नंबर, नेक्स्ट कॉलम को नेम दिया हमने symbol scanned, okay, and third column stack, and जो फोर्थ कॉलम है एक्सप्रेशन पी। ओके, मीन्स जो एक्सप्रेशन क्यू गिवन है इसके इक्विवेलेंट पोस्ट फिक्स जो एक्सप्रेशन फाइंड आउट करेंगे उसको प्रिंट कर रहे हैं हम वेरिएबल पी से।
स्टूडेंट्स अब बात करते हैं इस टेबल अरेंज करेंगे हम सारे एलिमेंट्स को इस टेबल के अंदर। ओके, तो पहले हमने क्या किया, फर्स्ट स्टेप में जो फर्स्ट कॉलम में सॉरी लेवल नंबर है। ओके, जितना भी आज जो लेवल्स हमने यहाँ पे प्रोवाइड किए थे एक्सप्रेशन को, उनकी लिस्टिंग करेंगे। One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve. Okay, these are the labels जो नंबरिंग की थी यहाँ पे, हमने लेवल नंबर में आज जो कॉलम है लेवल नंबर उसमें वहाँ पे पुट कर दिया। ओके, एंड नेक्स्ट कॉलम में हमने क्या किया है, सिंबल स्कैन, जो सेकंड कॉलम है टेबल में that is symbol scan. Okay, इस कॉलम में क्या किया, जिन सिंबल्स की हमने स्कैनिंग की थी यहाँ पे, these are the okay from left to right, उन्हें सिंबल स्कैन कॉलम में हम वन बाय वन पुट करेंगे। फर्स्ट ब्रेसेस आ गया, opening braces, left braces, then A operator minus operator, B right parenthesis, multiplication operator, left parenthesis, operand D operator division, operand E, okay, and next right parenthesis और we can say closing parenthesis, parenthesis, okay, उनको हमने इस कॉलम में सिंबल स्कैन वाले कॉलम में पुट कर लिया। क्वेश्चन, इस फर्स्ट कॉलम में जो लेबल नंबर प्रोवाइड किए थे वो ले, लेबल नंबर पुट किए। नेक्स्ट कॉलम में लेबल नंबर के अकॉर्डिंग जो सिंबल्स थे उनको हमने यहाँ पे अरेंज किया है। ओके, मीन जो, आ, जो लेफ्ट पैरेंथेसिस है इसका लेवल नंबर क्या था, वन। ओके, वो सारे हमने यहाँ पे अरेंज कर दिए। ओके स्टूडेंट, अब बात आती है एल्गोरिदम की। जो हम लोग एल्गोरिदम जो स्टेप्स पढ़े थे, ओके, उन स्टेप्स को हम प्रोसेस करेंगे। Okay, to find the equivalent postfix expression. Okay, so students, जो एक्सप्रेशन Infix गिवन था क्यू, क्यू के एंड में हम लोगों ने एक राइट पैरेंथेसिस ऐड किया था, उसको बैलेंस करने के लिए हमने एक स्टैक में पैरेंथेसिस ऐड किया है। ओके, फर्स्ट जो सिंबल स्कैन करेंगे, फर्स्ट सिंबल क्या है, लेफ्ट पैरेंथेसिस। ओके, ये जितने भी एलिमेंट, जितने भी सिंबल्स हैं, ओके, वो सब अरेंज होंगे स्टैक में, और जितने भी ऑपरेटर्स हैं वो भी स्टैक में अरेंज होंगे। ओके, एंड जितने ऑपरेंड्स हैं वो सबका अरेंज कहाँ होंगे? एक्सप्रेशन पी में। Okay student, next one is, uh, uh, next symbol is A, this is operand. Okay, तो ऑपरेंड कहाँ अरेंज होंगे आकर? एक्सप्रेशन पी में A. Okay, and next, next one is the operator, subtraction operator. Okay, subtraction operator हम पुश, आ, इसे पुश कहाँ करेंगे? स्टैक में, टॉप ऑफ स्टैक पे। ओके, ये दो एलिमेंट्स ऑलरेडी है स्टैक में, तो जो सब्ट्रैक्शन ऑपरेटर है वो स्टैक के टॉप पे हो गया, और जो हमारा एक्सप्रेशन पी था उसमें कोई चेंज नहीं हुआ। ओके, एंड नेक्स्ट एलिमेंट है B. Okay, it is an operand. Operand को, आ, पुश कहाँ करेंगे? स्टैक में। ओके, और जो स्टैक था स्टैक में कोई भी चेंज नहीं हुआ। And next, okay, this is right parenthesis. Okay student, means in case अगर राइट पैरेंथेसिस अकर हो रहा है उस केस में हम लोग क्या करेंगे? मीन्स जो स्टैक है उसमें पॉप ऑपरेशन परफॉर्म होगा। ओके, स्टैक में पॉप ऑपरेशन परफॉर्म होगा। Means if right parenthesis is occurred then all the symbols from left parenthesis. Okay, आ, तो अगर बात करें फर्स्ट लेफ्ट पैरेंथेसिस स्टैक में कहाँ मिला? This one. Okay, यहाँ से लेके इस टॉप ऑफ स्टैक जितने भी एलिमेंट्स हैं, ओके, वो स्टैक से पॉप हो जाएंगे। ओके स्टूडेंट, तो नेक्स्ट स्टेप में मीन्स हम देख रहे हैं यहाँ पे ये राइट पैरेंथेसिस अकर हुआ था वहाँ पे, तो स्टैक में पॉप ऑपरेशन परफॉर्म हुआ, क्योंकि जो एलिमेंट्स यहाँ पे पॉप हुए from top of stack to first left parenthesis. Okay, and जितने ऑपरेटर्स थे वो में पुश कहाँ हुए? एक्सप्रेशन पी में। ओके, अब जो हमारा स्टैक है स्टैक में सिंगल एलिमेंट लेफ्ट पैरेंथेसिस है। ओके, फिर again next operator multiplication operator है। ओके, पुश कहाँ होगा ये? स्टैक में। तो जो हमारा एक्सप्रेशन पी था उसमें क्या है? A B and minus symbol, subtraction symbol. And next जो एलिमेंट है लेफ्ट पैरेंथेसिस पुश होगा कहाँ? स्टैक में, तो stack left parenthesis asterisk multiplication symbol and फिर again left parenthesis. These are the elements of stack. Okay, and जो एक्सप्रेशन पी था उसमें कोई चेंज नहीं हुआ, A B then subtraction symbol.
नेक्स्ट हमारा operator, operand D. Okay, operand D अगर हुआ है, जो, जैसा कि हमें पता है कि जो ऑपरेंड्स हैं वो स्टैक में पुश ना होके कहाँ पर, पुश ना होके अरेंज कहाँ होंगे, एक्सप्रेशन पी में। ओके, तो डी कहाँ मूव हो गया, एक्सप्रेशन पी में, तो हमारे पास एक्सप्रेशन पी आ गया, ए जो वैल्यू हो गई ए बी माइनस डी, और स्टैक में कोई चेंज नहीं है। And next division operator. Okay, तो ऑपरेटर कहाँ स्ट-, आ, जो पुश होगा वो स्टैक में। Okay, these are the elements of stack and top of stack पे डिवीजन ऑपरेटर, एंड जो ऑप्शन पी था उसमें कोई चेंज नहीं होगा, A B minus D. Okay, फिर again operand E. Okay, operand E का मूव हो जाएगा एक्सप्रेशन पी में, तो जो एक्सप्रेशन पी की वैल्यू क्या हो गई, A B minus D E, और जो स्टैक था स्टैक में कोई चेंज नहीं हुआ। Okay, and next element is right parenthesis. Okay students, अब राइट पैरेंथेसिस अगर हुआ है इन सच ए केस क्या होगा कि मिस स्टैक में पॉप ऑपरेशन परफॉर्म होगा। Okay, from top of stack to first left parenthesis. Okay, this is, uh, these are the elements of stack. Okay, and top of stack पे डिवीजन ऑपरेटर है। ओके, ओके, तो मीन्स ये दोनों एलिमेंट स्टैक से पॉप होंगे यहाँ पे। ओके, तो नेक्स्ट जो स्ट-, आ, स्टेप में क्या हुआ, जैसे राइट पैरेंथेसिस अगर हुआ तो ये दोनों एलिमेंट्स स्टैक से पॉप हुए। ओके, और जो ऑपरेटर डिवीजन ऑपरेटर था वो कहाँ जाके मेंटेन हो गया, एक्सप्रेशन पी में, A B minus D then division operator. Question, फिर अगेन राइट पैरेंथेसिस अगर हुआ, ओके, फिर आफ्टर that जो स्टैक में पॉप ऑपरेशन परफॉर्म होगा। ओके, तो means stack, uh, from top of stack to first left parenthesis. Okay, ये दोनों एलिमेंट्स स्टैक से पॉप हो जाएंगे। ओके, और जो ऑपरेटर है वो अरेंज हो जाएगा एक्सप्रेशन पी में। ओके, तो एक्सप्रेशन पी में क्या है, जो वैल्यू है हमारे A B minus D slash asterisk. Okay students, अब देख रहे हैं जैसा कि हम, आ, जो हमारे पास, आ, स्टैक है, स्टैक लास्ट में आके हमारे पास एम्प्टी हो गया। ओके स्टूडेंट, मीन्स क्या था, इनिशियल में स्टैक हमारे पास एम्प्टी था। ओके, इनिशियल में स्टैक हमारे पास एम्प्टी था और लास्ट में स्टैक एम्प्टी है, मीन्स स्टैक के अंदर कोई भी एलिमेंट प्रोसेस, प्रोसेस करने के लिए नहीं है। ओके स्टूडेंट, सो जो हमारे पास पोस्ट फिक्स एक्सप्रेशन आया वो क्या, A B minus D slash asterisk. Okay, this is the equivalent postfix expression to infix given infix expression. Okay student, तो हमने एल्गोरिथम के जो स्टेप्स थे उनके माध्यम से with the help of these steps बहुत ही आसानी से हमने postfix expression find out कर लिया।
स्टूडेंट्स, तो जो स्टेप्स हैं एल्गोरिदम के वो प्रॉपर हमें लर्न होने चाहिए। मीन सिचुएशन के अकॉर्डिंग कौन सा टास्क परफॉर्म होगा, कि मीन्स जो ऑपरेंड्स हैं एंड ऑपरेटर्स, उनको किस तरीके से मेंटेन करना है। Okay, thank you students.